Chennai Super Kings के लिए एक के बाद एक मुश्किल खड़ी होती जा रही है। पहले चोट के कारण दीपक चहर और एडम मिल्ने टूर्नामेंट से बाहर हो गए हैं। फिर टूर्नामेंट से बाहर होने का खतरा मंडराने लगा और अब ऐसे मुश्किल समय में टीम के स्टार ऑलराउंडर मोईन अली भी चोटिल हो गए हैं। मोईन अली सीएसके के अगले कुछ मैचों के लिए उपलब्ध नहीं होंगे, जबकि आने वाले छह मैच सीएसके के लिए टूर्नामेंट में बने रहने के लिए जरूरी है। मोईन अली के चोट पर सीएसके के मुख्य कोच स्टीफन फ्लेमिंग ने बड़ा अपडेट दिया है। उन्हें उम्मीद है कि इंग्लिश ऑलराउंडर एक हफ्ते के बाद चोट से उबर जाएंगे। दरअसल शनिवार को ट्रेनिंग के दौरान मोइन को टखने में चोट लग गई थी और इसी वजह से वो सोमवार को पंजाब किंग्स के खिलाफ मुकाबले के लिए मैदान पर नहीं उतर पाए, जहां सीएसके को 11 रन से हार का सामना करना पड़ा। मोइन चेन्नई के लिए पिछला मुकाबला 17 अप्रैल को खेले थे, जहां टीम को गुजरात टाइटंस के हाथों तीन विकेट से हार झेलनी पड़ी थी। पंजाब किंग्स के खिलाफ मैच के बाद कोच ने कहा, मोइन अली का टखना मुड़ गया था, एक्सरे में सामने आया है कि फ्रैक्चर नहीं है, लेकिन इससे उबरने में शायद सात दिन लग जाए। कोच ने उम्मीद जगाई है कि मोइन तेजी से उबरेंगे क्योंकि फ्रैक्चर नहीं है। मोइन ने पिछले साल चेन्नई सुपर किंग्स को खिताब दिलाने में अहम भूमिका निभाई थी, मगर इस सीजन वो बल्ले और गेंद दोनों से ही जूझ रहे हैं। उन्होंने अभी तक 17.40 की औसत से महज 87 रन ही बनाए हैं, जिसमें सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ 48 रन की पारी शामिल है। वही आठ ओवर में एक भी विकेट नहीं ले पाए। तो दोस्तों, क्या लगता है आपको, मोइन अली कब तक चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को ज्वाइन कर सकते हैं? आप कमेंट करके जरूर बताना। और इस वीडियो को अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही मत भूलिएगा। Thank you.